चलो भैया, पता लग गया है कि दोस्तों शुरुआत के 21 दिनों में dunki ने दोस्तों आखिर कितना कमाया। मेकर्स ने फाइनली दोस्तों आज पोस्टर दे दिए हैं। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका dunki के भाई साहब बाईसवें यानी कि दोस्तों इसका फोर्थ थर्सडे के Final Prediction के एपिसोड में। आखिर किस तरीके के दोस्तों नंबर यहाँ पे आ रहे हैं आज के दिन, ये हम लोग देखेंगे। और कल का ऑफिशियल दोस्तों क्या आया, क्योंकि देखो भाई कल मेकर्स ने पोस्टर नहीं दिया, जबकि ज़रूरी था। क्यों? क्योंकि गाइस इसने साढ़े चार सौ करोड़ जो कमाई है वो कर ली थी वर्ल्ड वाइड, लेकिन गाइस अभी उससे ऊपर और जो हमने रात को बोला था ठीक वैसी ही कमाई। तो क्या है दोस्तों ऑफिशियली नंबर कल तक का, आज का Prediction लगाएंगे। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप हमें सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो मिलते रहे। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करें कि आखिर कल का ऑफिशियली मेकर्स की तरफ से क्या रिपोर्ट आया है। उससे पहले as a box office India इस मूवी की दुनिया भर की कमाई कहाँ तक पहुंच गई है। देखो भाई, इसने अपने थर्ड ट्यूसडे यानी कि गाइस परसों के दिन बहुत अच्छा कलेक्शन किया था। एक करोड़ चालीस लाख रुपए के ऑफिशियल रिपोर्ट्स आए थे, जो कि गाइस एक बहुत अच्छा अमाउंट था। लेकिन गाइस अगर हम कल की बात करें, मेरा Prediction एक करोड़ तीस लाख था, जबकि दोस्तों यहाँ पे ऑफिशियली जो फिगर आया है वो एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए का आया है। जी गाइस, यहाँ पे एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए इस मूवी ने थर्ड वेडनेसडे कमाया, यानी कि तीन हफ्ता दोस्तों अब कंप्लीट हो चुका है। आज चौथे हफ्ते में ये मूवी लग चुकी है। तो गाइज यहाँ पे दो सौ बीस करोड़ बासठ लाख रुपए as a box office India इस मूवी का ऑफिशियली नेट हो चुका है, जिसका ग्रॉस अगर हम लोग देखते हैं तो समथिंग दोस्तों इस मूवी ने लगभग दो सौ चौंसठ करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई कर ली है। लेकिन गाइज अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं विदेश की धरती से क्या आया, तो मेकर्स और बॉक्स ऑफिस इंडिया के ओवरसीज के दोस्तों नंबर में काफ़ी डिफरेंसेस हैं। यहाँ पे बॉक्स ऑफिस इंडिया दोस्तों लगभग एक सौ बहत्तर करोड़ की बात कर रहा है, एक सौ बहत्तर crore. As a world wide दोस्तों इस मूवी की कमाई चार सौ पैंतीस करोड़ पचास लाख रुपए हो गई है। जी हाँ गाइस, आप लोग कह सकते हो कि समथिंग चार सौ पैंतीस छत्तीस करोड़ रुपए दोस्तों इस मूवी ने कमा लिया है as a box office India के रिपोर्ट्स के अनुसार चार सौ पैंतीस करोड़। लेकिन गाइज अगर हम लोग यही नंबर देखते हैं कि मेकर्स दोस्तों क्या दे रहा है, या गाइस मेकर्स की तरफ से आखिर क्या पोस्टर आ रहा है, तो गाइज यहाँ पे आ, थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा ऊपर मामला चल रहा है, जो कि एक फेयर इनफ नंबर है। इतना तो गाइज आप लोग कह सकते हो कि मामला ऊपर नीचे होता ही रहता है। तो गाइज यहाँ पे मेकर्स ने कुछ इस तरीके के पोस्टर दिए हैं, लगभग चार सौ बावन करोड़ और सतासी लाख रुपए, four fifty two point eight seven crore. और दोस्तों मुझे लग रहा था कि ये फोर फिफ्टी थ्री करोड़ तो कमा ही लेगी, चार सौ तिरपन करोड़। लेकिन गाइज यहाँ पे अगर आप लोग देखो तो मेकर्स के लास्ट पोस्ट पोस्टर थे, मतलब कल को छोड़ के परसों जो पोस्टर आया था वो था four forty seven point seven zero crore. यानी कि गाइज यहाँ काफ़ी अच्छा जंप लगा है, पाँच छः करोड़ रुपए की तो दोस्तों कमाई हो ही गई है, आप लोग कह सकते हो। इस मूवी ने दोस्तों साढ़े चार सौ करोड़ से ऊपर के नज़ारे दिखा दिए। इसका मतलब गाइज यहाँ पे यह है कि इसको सिर्फ और सिर्फ क्योंकि फोर्टी four fifty two point eight seven crore है, चार सौ बावन करोड़ सतासी लाख रुपए। इसका मतलब गाइस सिर्फ इसको सैंतालीस करोड़ चाहिए, फोर्टी सेवन करोड़ रुपए लाइए और भाई साहब यहाँ पे 500 करोड़ क्लब में दोस्तों शामिल हो जाइए। 500 करोड़ क्लब दोस्तों अपने आप में एक बहुत ज़बरदस्त दोस्तों ये क्लब है जिसमें भाई सबकी मूवी दोस्तों एंटर नहीं करती। तो गाइज़ यहाँ पे देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि ये 500 करोड़ क्लब से कितना रह जाती है। हालांकि 500 करोड़ दोस्तों अभी फर्स्ट फेज़ में तो नहीं होगा, सेकंड फेज़ में जब जापान चाइना में रिलीज़ होगा तब हम लोग थोड़ी उम्मीदें लगा सकते हैं, लेकिन अभी दोस्तों थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि देखो कल दोस्तों बहुत सारी मूवी रिलीज़ हो रही है। भाई साहब मेरी क्रिसमस, गुंटूर काराम, इवन हनुमान, यहाँ पे कैप्टन मिलर, इवन भतेरे मूवी गाइस कल रिलीज़ हो रही है। तो कल इसके पास कितने शोज़ बचेंगे देखना काफ़ी दिलचस्प होगा। तो गाइज़ ये तो रही कल की बातें, लेकिन आज क्या आते मेरी जान, आज ये क्या कमाएगी? तो गाइज़ यहाँ पे अगर आप लोगों को मैं बताऊँ आज भी काफ़ी अच्छा नंबर आ रहा है, इवन करोड़ तो आराम से। दोस्तों अगर हम लोग शोज़ पे ध्यान दें और ऑक्यूपेंसी देखें तो आप लोग कह सकते हो कि मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी साढ़े सात परसेंट, जबकि कल का सेवन पॉइंट नाइन टू था, ऑलमोस्ट आठ था कल, थोड़ा कम। आफ्टरनून शोज़ की बात करते हैं तो गाइज कल दस समथिंग था, टेन प्लस, लेकिन गाइज आज साढ़े नौ है। जी गाइज यहाँ पे साढ़े नौ परसेंट की ऑक्यूपेंसी है, आप लोग कह सकते हो। अगर हम लोग दोस्तों इवनिंग शोज़ की ऑक्यूपेंसी की बात करते हैं तो कल साढ़े ग्यारह था शायद, लेकिन गाइज यहाँ पे साढ़े दस परसेंट की ऑक्यूपेंसी, ठीक कहूँगा इसको, अच्छी ऑक्यूपेंसी, ऐसा कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गाइज ऑक्यूपेंसी नहीं है, लेकिन इतना है कि गाइज ये करोड़ से ऊपर की कमाई करवा सकती है। लेकिन फिर भी दोस्तों ये कितना कमाई करेगी, शोज़ क्या है, शोज़ देख लेते हैं। तो गाइज मुंबई में इसके पास सात सौ बहत्तर शो, माफ़ करना तीन सौ बहत्तर शोज़ हैं, थ्री सेवेंटी टू शोज़ है। ऑक्यूपेंसी दोस्तों यहाँ पे चौदह परसेंट की है, जो कि अच्छा है। कल से मुंबई दोस्तों अच्छा ऑक्यूपेंसी दिए हुए। दिल्ली की बात कर रहे हैं तो ग्यारह परसेंट की ऑक्यूपेंसी, लगभग छः सौ छत्तीस शोज़, कल छः सौ पचास थे, थोड़े बहुत ही शोज़ दोस्तों गिरे हैं। पुणे की बात करते हैं तो गाइज यहाँ पे ऑक्यूपेंसी चौदह परसेंट की है, नाइन्टी फाइव शोज़। बेंगलुरु की बात करते हैं तो ऑक्यूपेंसी बारह परसेंट की है, एक सौ इक्यावन शोज़। हैदराबाद पच्चीस परसेंट की ऑक्यूपेंसी दोस्तों दिए हुए हैं, नाइन्टी फोर शोज़। कोलकाता लगभग चौदह परसेंट की दोस्तों ऑक्यूपेंसी दिए हुए वन डबल सिक्स शोज़। वहीं दोस्तों अहमदाबाद की ऑक्यूपेंसी समथिंग अराउंड सेवन परसेंट की है, दो सौ इकतालीस शोज़। अगर हम लोग शोज़ की बात करें तो गाइस देखो दिल्ली मुंबई के बाद अहमदाबाद में सबसे ज़्यादा शोज़ हैं। चेन्नई 43 शोज, ऑक्यूपेंसी भाई 40 परसेंट की, ज़बरदस्त। सूरत 104 गाइस यहाँ पे शोज, ऑक्यूपेंसी 9 परसेंट। जयपुर ऑक्यूपेंसी 17 प्रतिशत, अच्छी ऑक्यूपेंसी है दोस्तों, 100 शोज। चंडीगढ़ 82 गाइस यहाँ पे शोज हैं, ऑक्यूपेंसी 14 परसेंट। देखो भाई कहने की बात यह है कि आज तो इतने शोज भी हैं, लेकिन गाइज अगर मैं मैं आपको बताऊं कि कल लगभग भी लगभग साठ पैंसठ परसेंट शोज गिरने वाले, तो क्या आप लोग मानोगे? इवन इससे भी ऊपर। देखते हैं कि गाइस दिल्ली मुंबई में क्या बचते हैं। अगर मैं आपको एज अ Prediction लगा के बताऊं कि कल कितने बच सकते हैं, तो मुंबई में आज तीन सौ बहत्तर शोज़ हैं, तो गाइज मुझे 200 प्लस तो चाहिए, इवन 201 202 कुछ भी, लेकिन 200 से ऊपर। दिल्ली में भाई 636 शोज़ हैं, मुझे गाइज यहाँ पे साढ़े तीन सौ से ऊपर शोज़ चाहिए, जो कि मुझे लगता है कि मिल सकता है, ज़्यादा शो नहीं गिरेंगे। तो इस तरीके का गाइज कुछ सीन है, सिनारियो है, ऐसी ऐसी गाइज कुछ ऑक्यूपेंसी आई है। आप लोग बोलोगे कि ठीक ऑक्यूपेंसी आ गई, लेकिन ये बता कि आज कमा कितना सकती है, क्या लगता है कि आखिर किस तरीके के नंबर आते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो गाइज अगर मैं आपको अपनी बात बताऊं मैं आपको बताऊं कि आखिर कितना मुझे लगता है कि कर सकती है ये। तो गाइज आराम से, जी हाँ गाइस, कल एक करोड़ पच्चीस लाख तो मुझे लग रहा है कि आज एक करोड़ दस लाख रुपए तो दोस्तों ये कर ही सकती है। हालांकि हो सकता है कि दोस्तों ये प्रेडिक्शन आपको थोड़ा अजीब सा लगे कि यार ऑक्यूपेंसी यार मॉर्निंग की 0.5% कम थी, आफ्टरनून की भी थोड़ी सी कम थी, तो क्या यहाँ पे सिर्फ 15 लाख गिरेगा? देखो भाई कितना भी गिरे लेकिन करोड़ से तो ऊपर आएगा। लेकिन मैं एक अमाउंट चूज़ कर रहा हूँ तो एक करोड़ दस लाख रुपये, जी हाँ इस एक करोड़ दस लाख रुपये। इस तरीके से इसकी जो कमाई है लगभग दोस्तों इक्कीस करोड़ पचहत्तर लाख हो जाएगी। जी हाँ गाइस 221.75 करोड़ रुपये ये दोस्तों कर लेगी शुरुआत के 22 दिनों में। यानी कि गाइज यहाँ कल एक ऐसा दिन होगा जिसमें दोस्तों मामला इसका लाखों में होने वाला है, यानी कि आप लोग कह सकते हो कि कमाई लाखों में दोस्तों कल होगी। अब हो जाए गाइज कुछ चमत्कार और फिर तो शायद गाइज ये जो मूवी है हो सकता है कि करोड़ कमा ले। चांस बहुत कम है कि दोस्तों इसका कल, जबकि गाइज देखो 7-8 मूवी रिलीज हो रही है। इवन मैं तो सुन रहा हूँ कि हॉलीवुड की भी कुछ आ रही है, तो गाइज 10 मूवी आपको आती हुई दिखाई देगी कल, बहुत सारी मूवी आ रही है। देखते हैं गाइज आगे क्या होता है, लेकिन आप लोग कह सकते हो कि यार शोज़ तो इसके गिनने तय हैं। देखते हैं कि कल क्या कमाएगी। बाकी क्या कहना है आपका इसमें बताओ। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।